आज है सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस, दिन सोमवार। Welcome back to Clean News M P. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की पच्चीस फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दो माह के बाद दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा, कमजोर विद्यार्थियों की कराई जा रही है विशेष तैयारी। माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा पांच फरवरी से शुरू हो रही है। बोर्ड के विद्यार्थियों के पास मात्र दो माह का समय शेष है। ऐसे में चुनाव के कारण अब तक कुछ स्कूल्स का पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो पाया। हालांकि छह दिसंबर से नवीं से बारहवीं तक की छमाही परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। इसके बाद प्री बोर्ड और बोर्ड परीक्षा भी होगी। ऐसे में सौ प्रतिशत परिणाम लाने वाले स्कूल्स ने विशेष तैयारी शुरू कर दी है। पुरानी स्कीम से आखिरी बार स्नातक अंतिम वर्ष की होगी परीक्षा, दस हजार विद्यार्थी होंगे शामिल। पीजी पाठ्यक्रम में आसानी से प्रवेश ले सके इसके लिए स्नातक अंतिम वर्ष की परीक्षा मार्च में करवाने पर सहमति बनी है। एन ई पी और पुरानी स्कीम के अंतर्गत स्नातक अंतिम वर्ष की परीक्षा करवाएंगे, जिसमें अस्सी हजार छात्र छात्राएं सम्मिलित होंगे। अकेले पुरानी स्कीम से बी ए, बी कॉम, B S C अंतिम वर्ष की परीक्षा में दस हजार विद्यार्थी शामिल होंगे। अधिकारियों के मुताबिक एक से तीस मार्च के बीच परीक्षा होगी। उसके बाद विद्यार्थियों की कॉपीज जांचने का काम किया जाएगा। वाहनों में high security registration number plate हुआ अनिवार्य, पंद्रह दिसंबर से कटेगा चालान। उच्च न्यायालय द्वारा जारी किए गए आदेश के परिपालन में आगामी पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस तक शत प्रतिशत वाहनों में high security registration number plate लगाए जाने की कार्यवाही पूर्ण की जाएगी। जिला परिवहन अधिकारी राजेंद्र कुमार सोनी ने जानकारी देते हुए बताया कि परिवहन आयुक्त कार्यालय के द्वारा जारी किए गए निर्देश के बाद अब सभी वाहनों में high security registration number plate लगाना अनिवार्य किया गया है। भोपाल इंदौर रूट की कई ट्रेन होंगी निरस्त। बरांज स्टेशन पर नॉन इंटरलॉकिंग कार्य के चलते निर्धारित तिथियों में गाड़ियों का परिचालन प्रभावित रहेगा। जबलपुर मंडल के बरांज स्टेशन पर प्री नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य किया जाना है। कार्य के दौरान कुछ गाड़ियों को निर्धारित तिथियों में प्रारंभिक स्टेशन से निरस्त करने का निर्णय लिया गया। यात्रियों को असुविधा से बचाने के लिए रेल विभाग ने गाड़ियों के नाम जारी कर दिए हैं। गाड़ी संख्या एक आठ दो तीन चार बिलासपुर इंदौर नर्मदा एक्सप्रेस दिनांक पांच से ग्यारह दिसंबर तक और गाड़ी संख्या एक आठ दो तीन तीन इंदौर बिलासपुर नर्मदा एक्सप्रेस छह से बारह दिसंबर तक निरस्त रहेंगी। हमीदिया में हर वार्ड के चिकित्सकों को देंगे टी बी प्रिवेंटिव थेरेपी के लिए प्रशिक्षण। टी बी के खिलाफ देश में महाअभियान चला हुआ है। इसमें विभाग के साथ समाजसेवी संस्थाओं के द्वारा निरंतर प्रयास किया जा रहा है। इसके नतीजे भी निकल रहे हैं। सरकार का मानना है कि टी बी रोगियों के साथ उनके संपर्क में आए स्वजन और अन्य लोगों की स्क्रीनिंग व दवा भी जरूरी है। राजधानी के हमीदिया अस्पताल में अब इसके लिए टी बी प्रिवेंटिव थेरेपी कार्यक्रम उन सभी के लिए चलाया जाएगा जिनमें किसी भी तरह से टी बी को हराया जा सकता है।
पटवारी की हत्या पर kamanath का आरोप, कहा शिवराज सरकार के दौरान पनपा भ्रष्टाचार। मध्य प्रदेश के शहडोल में अवैध खनन रोकने गए पटवारी की हत्या के मामले में सियासत तेज हो गई। इस मामले में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष kamanath ने भाजपा सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट साझा कर आरोप लगाया कि शहडोल में रेत माफिया द्वारा अवैध खनन रोकने गए पटवारी प्रसन्न सिंह को ट्रैक्टर से कुचलकर मार देने की जघन्य वारदात सामने आई। पहला राजकुमार केसवानी सम्मान पत्रकार डॉक्टर वर्तिका नंदा को, हर साल चलेगा अब ये सिलसिला। विख्यात पत्रकार स्वर्गीय राजकुमार केसवानी जी की स्मृति में उनके नाम पर पहला सम्मान रविवार को पत्रकार डॉक्टर वर्तिका नंदा को दिया गया। नंदा को सम्मान स्वरूप एक लाख की राशि, शॉल और श्रीफल दिया गया। भोपाल के माधवराव सप्रे समाचार पत्र संग्रहालय में केसवानी की स्मृति में अलंकरण समारोह आयोजित किया गया था। कार्यक्रम में गीतकार और लेखक इरशाद कामिल, अभिनेता राजीव वर्मा और फिल्म राइटर रूमी जाफरी विशेष रूप से उपस्थित थे। कलेक्टर ने खाद वितरण और उपार्जन केंद्रों का किया निरीक्षण। कलेक्टर अक्षय कुमार ने ग्वालियर और डबरा क्षेत्र में निजी और शासकीय खाद वितरण केंद्रों का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि जिले में किसानों को बिना असुविधा के खाद मिले, ये हमारी प्राथमिकता है। वितरण व्यवस्था पर निरंतर निगरानी रखने और निजी व शासकीय केंद्रों पर कृषि और कोऑपरेटिव विभाग के अधिकारियों को भौतिक सत्यापन करने के निर्देश दिए गए हैं। रामेश्वर मेला शुरू, कार्तिक पूर्णिमा पर हजारों लोग लगाएंगे डुबकी। जिले के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल त्रिवेणी संगम रामेश्वर धाम पर कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर दो दिवसीय मेला आयोजित किया जा रहा है। मेले का शुभारंभ हो गया है। यहां सुबह पूर्णिमा के पवित्र प्रमुख स्नान में एक लाख श्रद्धालु संगम में डुबकी लगाएंगे। जिला मुख्यालय से पैंतीस किलोमीटर दूर रामेश्वर धाम चंबल, बनास और सीप नदियों के पवित्र त्रिवेणी संगम के लिए विख्यात है। रामेश्वर धाम पर कार्तिक पूर्णिमा के उपलक्ष्य में इस धार्मिक मेले में राजस्थान और मध्य प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों से हजारों की तादाद में श्रद्धालु पहुंचते हैं। मध्य प्रदेश में बदला मौसम का मिजाज। मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्व वरिष्ठ मौसम विज्ञानी अजय शुक्ला ने बताया कि इन तीन मौसम प्रणालियों के असर से प्रदेश के दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में गरज चमक के साथ वर्षा होने के आसार बन गए हैं। विशेषकर इंदौर, उज्जैन संभाग के जिलों में कहीं कहीं भारी वर्षा हो सकती है। साथ ही कहीं कहीं बड़े पैमाने पर ओले भी गिर सकते हैं। आज नर्मदापुरम और जबलपुर संभाग के जिलों में वर्षा होगी। सी एम शिवराज ने वायरल किया तोमर का वीडियो, बोले जीतू पटवारी। मध्य प्रदेश के कांग्रेस नेता जीतू पटवारी ने सी एम शिवराज पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि मैं मुख्यमंत्री को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे का वीडियो लीक करवाया, जिसमें करोड़ों रुपए के नशे की खेती की बात हो रही है। आपने इन भ्रष्टाचारियों को एक्सपोज कर दिया। मैं इसके लिए उन्हें साधुवाद देता हूं जिन्होंने भ्रष्टाचार को सामने लाने का काम किया।
सीएम shivraj काउंटिंग से पहले पहुंचे मंदिर। मध्य प्रदेश में काउंटिंग से पहले सीएम shivraj ने कई मंदिरों में दर्शन किए। वो अपनी पत्नी साधना सिंह के साथ मैहर, उज्जैन और दतिया पहुंचे। दतिया में सबसे पहले उन्होंने देवी बगलामुखी के दर्शन किए। इसके बाद वनखंडेश्वर महादेव का जलाभिषेक किया। फिर उन्होंने मां पीताम्बरा का आशीर्वाद लिया। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश के विकास और समृद्धि के लिए प्रार्थना की है। मसूर, मक्का, मूंग में आया भारी उछाल, गेहूं, सोयाबीन, तुअर में आई कमी। इंदौर मंडी में गेहूं, चना, डॉलर चना, मक्का, सोयाबीन आदि फसलों के भाव दर्शाए गए। घरेलू बाजार में लगातार सातवें दिन सरसों की कीमत में कमी देखी गई। वहीं देसी चने में कमी देखने को मिल रही है। मसूर, मक्का व मूंग में तेजी देखने को मिली। वहीं तुअर, डॉलर चना व मूंग में बीते दिन की अपेक्षा कमी देखने को मिली। मंडी भाव की अगर बात करें तो सोयाबीन के भाव में कमी देखी गई, जबकि उड़द में तेजी देखने को मिल रही है। एमपी में एन आई ए की छापेमारी, मिले कई अहम सुराग। पाकिस्तान समर्थित गजवाए हिंद मॉड्यूल को लेकर एन आई ए ने मध्य प्रदेश के देवास में छापेमारी की। इस दौरान संदिग्धों के पाकिस्तान से संबंध होने के सुराग मिले। टीम ने कई आपत्तिजनक उपकरण और दस्तावेज जब्त किए हैं। बता दें कि एन आई ए ने सबसे पहले दो हज़ार बाईस में इस मामले में बिहार के फुलवा शरीफ से मरगूब अहमद दानिश उर्फ ताहिर को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद से टीम लगातार कार्रवाई कर रही है। लोकसभा चुनाव से पहले किसानों को मिलेगी बड़ी सौगात, बढ़ सकती है पीएम किसान सम्मान निधि की राशि। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के करोड़ों किसानों के लिए खुशखबरी है। लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र की मोदी सरकार पीएम किसान योजना के लाभार्थियों को बड़ा तोहफा दे सकती है। खबर है कि एक फरवरी दो हज़ार चौबीस में अपना अंतरिम बजट पेश करने के दौरान मोदी कैबिनेट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि बढ़ाने का ऐलान कर सकती है। इसे छह हजार से बढ़ाकर आठ हजार या नौ हजार किया जा सकता है। सेबी का बड़ा फैसला, ट्रेडिंग के दिन होगा पेमेंट, मार्च से लागू होगा नया नियम। ट्रेडिंग को लेकर मार्केट रेगुलेटर एस ई बी आई ने बड़ा फैसला लिया। अब शेयर बेचने या खरीदने के बाद पेमेंट का इंतजार नहीं करना होगा। मार्च में टी प्लस जीरो सेटलमेंट लागू होने जा रहा है। नए नियमों के तहत ट्रेडिंग के दिन ही भुगतान करने की अनुमति होगी। मुंबई में आयोजित सेबी की बोर्ड की बैठक में यह निर्णय लिया गया। ग्राहकों की मौज, इन तीन बैंकों ने बढ़ा दिया फिक्स्ड डिपॉजिट पर ब्याज, मिलेगा पहले से ज्यादा रिटर्न। फिक्स्ड डिपॉजिट निवेश के लिए बेहतर विकल्प माना जाता है। निवेशकों पर इस पर फिक्स्ड ब्याज निर्धारित टर्म के लिए मिलता है। साथ ही इसे इन्वेस्टमेंट का सुरक्षित विकल्प भी माना जाता है। इसके अलावा इसमें बार बार पैसा जमा करने का झंझट नहीं होता। बैंक अक्सर ब्याज दरों में संशोधन करते रहते हैं। इस हफ्ते तीन बैंकों ने एफ डी के इंटरेस्ट रेट में वृद्धि कर दी। इस लिस्ट में येस बैंक, आर बी एल bank और आई सी आई सी आई बैंक शामिल हैं।
जब तक जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं बनेगा तब तक भारत हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा। जब तक जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं बनेगा तब तक भारत हिंदू राष्ट्र नहीं हो सकता। देश की बढ़ती जनसंख्या पर नियंत्रण करना बहुत जरूरी है। सभी धर्मों के लिए एक जैसा कानून होना चाहिए। सख्ती से पूरे देश में जनसंख्या नियंत्रण कानून लाया जाएगा। साथ ही कहा कि धार्मिक स्थलों को पर्यटन स्थल रहने दिया जाए। धार्मिक स्थलों का विस्तार करके कॉरिडोर का निर्माण करके उनका मूल अस्तित्व समाप्त किया जा रहा है। नई पीढ़ी को कैसे पता चलेगा कि कुंज की गलियां कैसी होंगी। एयर इंडिया एक्सप्रेस ने पेश किया क्रिसमस डिस्काउंट ऑफर। इन उड़ानों पर मिल रही तीस प्रतिशत तक छूट। फेस्टिवल सीजन के दौरान एयर इंडिया ने क्रिसमस कम्स अर्ली सेल की शुरुआत की है, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों उड़ानों पर अच्छी छूट प्रदान करता है। कंपनी द्वारा शेयर किए गए ऑफिशियल डिटेल के अनुसार इच्छुक यात्री उड़ानों पर तीस प्रतिशत तक का लाभ उठा सकते हैं। हालांकि एयरलाइन ने यह भी पुष्टि की है कि यह ऑफर उन बुकिंग के लिए मान्य होगा जो दो दिसंबर दो हज़ार तेईस से तीस मई दो हज़ार चौबीस तक यात्रा के लिए नवंबर में की गई हैं। सी एन जी और पी एन जी में बायोगैस मिलाना हुआ जरूरी, सरकार ने लिया फैसला, इथेनॉल का उत्पादन भी बढ़ेगा। देश में बायोफ्यूल को बढ़ावा देने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। अब सरकार ने सी एन जी और पी एन जी में बायोगैस को मिलाने का फैसला लिया है। केंद्र सरकार ने कहा कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस और पाइप्ड नेचुरल गैस में बायोगैस का मिश्रण अनिवार्य रूप से करना होगा। पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने बताया कि इस कदम से अर्थव्यवस्था को फायदा होगा। जबलपुर में एक सौ बयालीस करोड़ वसूलने की जुगाड़, छुट्टी के दिन खुले निगम के टैक्स कैश काउंटर। चुनाव खत्म होने के बाद एक बार फिर से नगर निगम का काम पटरी पर लौटने लगा। फिलहाल नगर निगम का पूरा फोकस इन दिनों राजस्व वसूलने पर है। नगर निगम की माली हालत को देखते हुए नगर निगम ने खजाना भरने की जद्दोजहद शुरू कर दी। इस कड़ी में अवकाश के दिन भी नगर निगम मुख्यालय सहित सभी सोलह जोन के टैक्स कैश काउंटर खोले गए। एक बार फिर से भारत बनाम पाकिस्तान। बी सी सी आई ने अंडर नाइनटीन एशिया कप के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया। इसी के साथ एक बार फिर से भारत पाकिस्तान क्रिकेट मैच देखने का मौका फैंस को मिलने जा रहा है। दस दिसंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच मैच खेला जाएगा। इसको लेकर फैंस काफी एक्साइटेड हैं। बता दें कि अभी तक नौ बार आयोजित हुए इस टूर्नामेंट को भारत ने आठ बार जीता है। विदेश में जाकर शादी करने वालों से पी एम मोदी की अपील। पी एम मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में वोकल फॉर लोकल पर बात की। इस दौरान पी एम ने विदेश में जाकर शादी करने वाले लोगों से अपील की है। पी एम ने कहा कि कुछ संपन्न परिवारों में विदेश में जाकर शादी करने का चलन शुरू हुआ है, ये जरूरी है क्या? उन्होंने भारत में शादी समारोह आयोजित करने की अपील करते हुए कहा, इससे देश का पैसा देश में रहेगा, लोगों को सेवा का मौका मिलेगा।
चीन में फैली बीमारी पर सरकार ने सभी राज्यों को दिया निर्देश। चीन में फैल रही रहस्यमयी बीमारी को लेकर डब्ल्यू एच ओ ने चिंता जाहिर करते हुए चीन से संबंधित जानकारी मांगी। इसको लेकर भारत सरकार पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ गई। सरकार की ओर से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिखकर अस्पताल की तैयारियों की समीक्षा करने के सख्त निर्देश दिए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि इस मामले पर करीब से नजर रखी जा रही है। काउंटिंग को लेकर बीजेपी की ट्रेनिंग। एमपी विधानसभा चुनाव की मतगणना के मद्देनजर बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों और एजेंट्स को वर्चुअल ट्रेनिंग दी। जिला प्रभारी सहित अन्य पदाधिकारियों ने भी ट्रेनिंग में हिस्सा लिया। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा, प्रदेश मीडिया प्रभारी आशीष अग्रवाल और संगठन महामंत्री हितानंद वर्चुअल ट्रेनिंग का हिस्सा रहे। ट्रेनिंग में काउंटिंग के दिन काम करने के नए तरीके और संशय होने पर क्या करना है, इसके टिप्स दिए गए।
तो ये थी आज की पच्चीस फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।